स्वागत है। और देखिए आप सभी के सामने मैंने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty के चार्ट को अगर आप देखोगे तो पहले तो काफ़ी अच्छी देखिए इसमें गैप देखने को मिला, फिर गैप के बाद अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। बाजार में मंडे के दिन कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी होने वाला है। तो सबसे पहले तो हम बड़े चार्ट पे देखिए बड़े पैटर्न के बारे में बात करना चाहेंगे। तो देखिए मैंने बड़े चार्ट पे बड़े पैटर्न ओपन किए हैं जो कि आपको देखने को मिलेगा इस जगह वन डे का चार्ट। और वन डे के चार्ट पे देखिए आपको मैं कुछ चीज़ें बताना वाला हूँ जिसके वजह से देखिए हमको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला, जो मैंने कॉल दिया था आपको अपने Telegram चैनल पे। इस जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो हमने कॉल दिया था वो इस जगह सैंतीस हज़ार पाँच सौ का कॉल दिया था और इसके सभी टारगेट इस जगह हिट होते हुए दिखाई दिए। अगर आप इस जगह देखिए एक मिनट का चार्ट भी देखो ना, तो एक मिनट के चार्ट पे देखिए जो सैंतीस हज़ार सात सौ पचास का लेवल था वो एक रेजिस्टेंस का लेवल था और वहाँ से देखिए इसमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और कंटिन्यू अच्छा प्रॉफिट हमको देखने को मिला। देखिए कितनी बड़ी सेलिंग इस जगह दिखाई दी। फ्री Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि मार्केट में देखिए जो कैंडल आपका बना था उस कैंडल पे अगर मैं बात करूँ तो इस टाइप का देखिए एक कैंडल बना था और इस कैंडल में देखिए इसमें एक नोटिस करने वाली बात थी कि मार्केट जिस जगह ओपन हुआ था उसके बाद देखिए ऊपर की साइड जो इसमें देखिए इस जगह बना था वो कहीं ना कहीं देखिए इस जगह एक रेजिस्टेंस पे बना था जो कि सैंतीस हज़ार सात सौ पचास का लेवल था। इस लेवल को मैंने आपको बताया भी था कि इसका जो हाई है वो कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस का हाई है। और फिर वहाँ से अगर आप देखोगे तो वहाँ से देखिए इसमें एक सेलिंग देखने को मिली जो कि कंटिन्यू सेलिंग थी। अगर आपने देखा होगा फाइव मिनट के चार्ट पे या वन मिनट के चार्ट पे तो वहाँ पे कंटिन्यू सेलिंग दिखाई दे रही थी और मार्केट नीचे की साइड आता हुआ दिखाई दिया। यानी मार्केट ने जो नीचे की साइड लो मारा था वो अगर हम लो की बात करें तो यहाँ पे देखिए सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार सात सौ दो सौ पचास के आसपास का लो मारा था। यानी अगर हम बात करें तो ऊपर के लेवल से देखिए इसने जो लो मारा था वो इस जगह 500 पॉइंटों का लो मारा था। यानी 500 पॉइंट ये मार्केट क्या आया था, नीचे आया था अपने हाई लेवल से। किस लेवल से? अपने हाई लेवल से नीचे आया था। अब इसमें देखिए दो चीज़ें आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा कि अगर हम ऊपर के लेवल पे इस जगह पुट बाइंग करते हैं, यानी ये वाला जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है इस लेवल पे हम पुट बाइंग करते हैं तो हमको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो कि हमको 500 पॉइंटों का प्रॉफिट देखने को मिला। अब इसके पीछे क्या रीज़न था, आपने देखा होगा कि मार्केट में जो वॉल्यूम दिखाई दे रहे थे, देखिए वॉल्यूम को काफ़ी लोग देखते नहीं है, काफ़ी लोग इस जगह चार्ट को ही देखते हैं, चार्ट को ही फॉलो करते हैं। वॉल्यूम को देखना चाहिए क्योंकि वॉल्यूम वो चीज़ होती है यहाँ पे लोगों का समझ में आता है कि कितना बाइंग हो रहा है, कितना सेलिंग हो रहा है। और यहाँ पे अगर आप देखो तो वॉल्यूम देखिए लगातार सेलिंग का था, मार्केट कहाँ पे आया, नीचे आया। देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, नीचे आ रहा है, ठीक है, क्योंकि वॉल्यूम सेलिंग का वॉल्यूम था। जैसे इसने एक इसको क्रॉस ओवर किया, यहाँ पे अगर आप देखोगे इस वाले वॉल्यूम को तो यहाँ पे ये काफ़ी तेज़ वॉल्यूम था।
यानी जो वॉल्यूम एक छोटा वॉल्यूम बना है उससे बड़ा वॉल्यूम एक बनता हुआ दिखाई दिया, यानी लोगों को कहीं ना कहीं इस जगह बाइंग करने में इंटरेस्ट दिखाई दे रहा था, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए एक बड़ा वॉल्यूम के साथ देखिए एक सेलिंग का भी देखिए यहाँ पे वॉल्यूम दिखाई दे रहा है जो कि रेड कलर का है। रेड कलर का वॉल्यूम का मतलब कि कहीं ना कहीं देखिए ऊपर से एक सेलिंग हमको दिखाई दे रही है, ऊपर से कहीं ना कहीं देखिए लोगों ने दबा के सेलिंग इस जगह की है, इसलिए जो आपका रेड वॉल्यूम बनते हुए दिखाई दिया। अब सवाल आता है कि इतनी सारी हमने बात किया, लेकिन उसके बाद हमको ये कैसे पता चलेगा कि आगे कहाँ पे बाइंग करना चाहिए या उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल होने वाला है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आज का लाइक का एम हम रखते हैं इस जगह देखिए तीन हज़ार लाइकों का, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे। कि अब हम इसमें क्या बाइंग कर सकते हैं, सबसे पहले मैं वो आपको बता देता हूँ, ठीक है। आपने देखा होगा कि मार्केट में सबसे पहले एक गैप बनता हुआ दिखाई दिया, जो कि लोगों को लग रहा था कि भाई इस गैप को ये फिल करेगा, ठीक है, नीचे की साइड, लेकिन मार्केट नीचे नहीं आया। दूसरे दिन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक गैप बनता हुआ दिखाई दिया और काफ़ी बड़ा गैप बनते हुए दिखाई दिया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो एक इसमें एक ऊपर की साइड का लेवल हमको दिखाई देता है, जो कि इस जगह सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार छः सौ का लेवल है। कौन सा लेवल है, इस जगह मैं लिखना चाहूँगा सैंतीस हज़ार छः सौ का लेवल है। अगर मार्केट इसको ऊपर की साइड पार करता है तो मार्केट कहीं ना कहीं और तेज़ी दिखा सकता है, ठीक है। आपने बिल्कुल सही सुना, अगर ये इसको ऊपर की साइड पार करता है तो फिर जो तेज़ी आपको दिखा सकता है वो इस जगह देखिए 250 से लेके 400 पॉइंटों की तेज़ी दिखा सकता है। यानी मार्केट किस लेवल तक जा सकता है ऊपर, इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा अड़तीस हज़ार तक मार्केट ऊपर की साइड जा सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए अभी तक ये वाला जो ऊपर वाला लेवल है ये एक साइकोलॉजी लेवल है, ठीक है। और आपने देखा होगा जब मार्केट नीचे आ रहा था तो मार्केट नीचे आने के बाद देखिए दो बार इसने इस लेवल पर रजिस्टेंस लिया है। देखिए ये वाले पॉइंट पे क्या लिया है, रजिस्टेंस लिया है। तो अगर ये इस वाले रजिस्टेंस को ऊपर की साइड पार कर देता है, कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर की साइड पार कर देता है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग करके चल सकते हैं। किस लेवल के ऊपर, ये आपका सैंतीस हज़ार छः सौ के ऊपर हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। ये वाला लेवल आपको दिखाई दे रहा है। अब इसमें कंडीशन क्या होगा कि जो आपका कैंडल बनेगा, इस जगह देखिए काफ़ी लोग पूछते हैं कि भाई कैंडल कौन सा वाला होना चाहिए, तो पंद्रह मिनट का कैंडल होना चाहिए, ठीक है। जो कैंडल बनेगा वो इसके ऊपर निकलना चाहिए, यानी आपकी ओपनिंग नीचे और क्लोजिंग ऊपर की साइड होना चाहिए। तो हम इसमें क्या बाइंग करके चल सकते हैं, हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। ये तो पहला लॉजिक है। मैं आगे वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि पीई कहाँ पर बाइंग करना है और मार्केट कैसा मूवमेंट दे सकता है, यानी साइडवेज रह सकता है, ये अप ट्रेंड में रह सकता है, ये आपका डाउन ट्रेंड में रह सकता है। तो दोनों चीज़ें, तीनों चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, वीडियो में बने रहिए। तो इस जगह देखिए आपका जो आपका सैंतीस हज़ार छः सौ का लेवल है, इसके ऊपर निकलने के बाद हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो पहले टारगेट की हम बात कर लेते हैं इस जगह। पहला टारगेट हमारा सैंतीस हज़ार सात सौ का होगा, दूसरे टारगेट की बात करें तो दूसरा टारगेट आपका सैंतीस हज़ार आठ सौ का देखने को मिलेगा और लास्ट टारगेट मैं बड़ा देना चाहूँगा जो कि आपका अड़तीस हज़ार का देखने को मिलेगा। तो इन तीन टारगेट के लिए हम काम कर सकते हैं। टोटल हमारे पॉइंट होंगे इस जगह 400 पॉइंट के, तो इस जगह मैंने आपको बता दिया है। चलिए बात करते हैं ऑप्शन चेन के बारे में। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि 4 अगस्त का ऑप्शन चेन है और इस जगह देखिए ओआई के डेटा के बारे में बात करना चाहूँगा। और उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि Telegram चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए, जो बिल्कुल फ्री में है। और प्लस अगर आपको हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है जिसमें निफ्टी, Bank Nifty और स्टॉक के कॉल दिए जाते हैं, तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए और उसमें भी ज्वाइन हो जाइए। चलिए अब बात करते हैं इस जगह जो आपका ऑप्शन चेन का डेटा है, ओआई का डेटा है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए इस जगह आपको मैं दिखाना चाहूँगा कॉल का जो डेटा आपको दिखाई दे रहा है, इसमें अगर हम बात करें तो आठ लाख तीस हज़ार सात सौ नब्बे के समथिंग का आपको देखने को मिलता है। उसी जगह अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए सात लाख सतहत्तर हज़ार के समथिंग का आपको पुट के साइड देखने को मिलता है। यानी अगर हम डिफरेंस की बात करें तो कहीं ना कहीं जो डिफरेंस आपको देखने को मिलता है वो इस जगह देखिए पचास हज़ार के समथिंग का एक आपको डिफरेंस इस जगह देखने को मिल जाता है। कि मार्केट ने एक ट्रेंड दिखाया है, नीचे के लेवल से कंटिन्यू तेज़ी दिखाई दी है, लेकिन मार्केट कहीं ना कहीं अपने एक साइकोलॉजी लेवल के पास जाने की कोशिश कर रहा है, जो कि अगर हम बात करें तो अड़तीस हज़ार का लेवल है। अब देखिए मार्केट इस जगह तो जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर मार्केट इस जगह पे मिलता भी है, जो आपका ऊपर वाला लेवल है, अगर मार्केट इस लेवल पे मिलता भी है तो इस लेवल पे हमको पीई भी बाइंग करना है। ऐसा नहीं है कि ऊपर के लेवल पे हमको पीई बाइंग नहीं करना है, ऊपर के लेवल पे हमको पीई भी बाइंग करना है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि सैंतीस हज़ार छः सौ के ऊपर निकलता है तो हमको एक तेज़ी देखने को मिलेगी, जो तेज़ी अगर हम बात करें तो कंटिन्यू आपका अड़तीस हज़ार तक जा सकती है। लेकिन इसमें आपको एक चीज़ और समझना है कि अगर मार्केट अपने नीचे के लेवल को यानी साइकोलॉजी लेवल को ब्रेक करता है, जो कि आपका देखिए सैंतीस हज़ार चार सौ पचास का लेवल है, अगर मार्केट इसको नीचे की साइड ब्रेक करता है तो फिर मार्केट में नीचे सेलिंग भी आपको देखने को मिल सकती है। क्योंकि इस लेवल पे अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं देखिए लोगों ने अच्छा खासा देखिए पुट बाइंग करके रखा है। अगर ये मार्केट इसको ब्रेक करता है तो फिर मार्केट में एक सेलिंग आपको देखने को मिलेगी, जो कि कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो 200 से लेके आपको इस जगह 300 पॉइंटों की सेलिंग देखने को मिल सकती है। लेकिन कंडीशन है वही सैंतीस हज़ार चार सौ पचास के नीचे जाना चाहिए और इसके ऊपर मिलता है तो हम पुट बाइंग कर सकते हैं। देखिए एक बार मैंने फिर से आपको इस जगह वन डे का चार्ट ओपन किया है। इस चार्ट पे देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऊपर का लेवल एक रेजिस्टेंट का लेवल काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। देखिए ऐसा क्यों देखने को मिलता है, ये मैं आपको इस जगह एक कॉलम लगा के दिखाना चाहूँगा जिससे आपको एक एक चीज़ काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो ये ऊपर वाला लेवल है जो कि कहीं ना कहीं मैंने जो ओपन किया है ये अड़तीस हज़ार का लेवल है। अब मार्केट ने देखिए नीचे के लेवल से अगर आप देखो ना तो यहाँ पे देखिए आपको समझ में आएगा, मार्केट इस जगह से ऊपर गया, एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली, लेकिन मार्केट ने किस जगह से एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाया था जो कि आपका कहीं ना कहीं पैंतीस हज़ार पाँच सौ का एक लेवल था, उस जगह से इसने प्रॉफिट बुकिंग दिखाया था, ठीक है। और फिर मार्केट कितना आया था, इतना नीचे की साइड आपको देखने को मिला था। क्यों देखने को मिला था? क्योंकि इसके आसपास भी यहाँ पे एक क्या था, इसके आसपास एक रेजिस्टेंट था। ऐसा ही अब इसमें क्या हुआ है कि इसमें देखिए अगर आप देखो तो एक कंटिन्यू तेज़ी बनी है और कंटिन्यू तेज़ी बनने के बाद एक ही लेवल अब इसमें दिखाई देता है, जो कि आपका ऊपर की साइड मैं इस जगह लिखना चाहूँगा अड़तीस हज़ार का एक लेवल दिखाई देता है। अब ये बार बार मैं अड़तीस हज़ार क्यों कह रहा हूँ आपसे, क्योंकि मैं इस जगह देखिए एक आपका रिस्क कम हो जाता है, ठीक है। अगर मैं इस जगह बाइंग करता हूँ तो एक तो मेरा एसएल कम हो जाएगा, ठीक है, और फिर एसएल अगर हमारा कम हुआ तो लॉस होने के चांस हमको कम हो जाते हैं, ठीक है, और लेकिन प्रॉफिट होने के चांस हमको बड़े हो जाते हैं। टारगेट हमारा काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है, इसलिए हम इसके ऊपर बाइंग करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी सेलिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। अब आपने इस जगह देखा होगा कि मार्केट में देखिए इस जगह कंटिन्यू आपको सेलिंग देखने को मिला था, जिसके वजह से देखिए मार्केट आपका नीचे की साइड आता हुआ दिखाई दिया था और मार्केट में कंटिन्यू गिरावट आपको देखने को मिली थी। तो ये वही लेवल है जिस लेवल से देखिए मार्केट में एक बड़ी सेलिंग आपको देखने को मिली थी और मार्केट नीचे की साइड आया था। जी आपको पॉइंट आपको जो याद होना चाहिए, जो पॉइंटों के वजह से मार्केट में सेलिंग दिखाई दी थी। इससे पहले भी अगर आप देखो तो ये यही वो लेवल था जिस लेवल से देखिए मार्केट में कंटिन्यू आपको सेलिंग दिखाई दी थी और मार्केट नीचे की साइड आया था। तो एक एक चीज़ मैं आपको काफ़ी अच्छे से देखिए बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए इस जगह हम समझ लेते हैं कि अगर मार्केट अड़तीस हज़ार के समथिंग मिलता है तो इस जगह हम पुट बाइंग करेंगे, बिल्कुल हम इस जगह पुट बाइंग करेंगे, ठीक है। फिर मार्केट में देखिए दो चीज़ें होना, मार्केट आपका ओपन हुआ, थोड़ा कंसोलेट हुआ, कंसोलेट होने के बाद नीचे की साइड गया तो हम इसमें पुट की पोजीशन बनाएंगे, यानी हमारा जो कैंडल बनना चाहिए वो बेरिश कैंडल बनना चाहिए। काफ़ी लोग पूछते हैं कि भाई कौन सा कैंडल, वन आवर्स का कैंडल। फिर हमारा देखिए यहाँ पर टारगेट क्या होगा, तो पहले टारगेट की हम बात कर लेते हैं। पहला टारगेट हमको जो देखने को मिलेगा वो सैंतीस हज़ार नौ सौ का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो सैंतीस हज़ार आठ सौ का देखने को मिलेगा, या लास्ट टारगेट की बात करें तो सैंतीस हज़ार छः सौ पचास का देखने को मिलेगा। यानी हम इन टारगेट के लिए काम कर सकते हैं। टोटल टारगेट हमको 350 पॉइंटों के देखने को मिल सकते हैं। काफ़ी अच्छे टारगेट हैं, अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा क्योंकि रिस्क आपका कम है, एसएल आपका कम है और टारगेट आपके काफ़ी बड़े हैं। तो इन अपॉर्चुनिटी को ज़रूर देखा करो। ये सवालों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है आप सभी के, और इस सवाल की संख्या में एक और सवाल निकल के आता है कि अगर मार्केट गिरावट के साथ ओपन हुआ तो वो हमारे लिए कौन सा लेवल हो सकता है जिस जगह हम बाइंग करके चल सकते हैं। तो देखिए आपका जे वाला लेवल मुझे काफ़ी अच्छा दिखाई देता है, जो कि छत्तीस हज़ार आठ सौ का लेवल है। अगर छत्तीस हज़ार आठ सौ के लेवल पे मुझे मार्केट मिलता है तो एक बार मैं इस जगह देखिए कॉल बाइंग करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। क्यों करूँगा? क्योंकि देखिए आपको इस जगह समझ में आना चाहिए ये आपका क्या लेवल था। आप मुझे कमेंट में बताइए, आपने भी ऐसा सोचा था क्या? ये आपका एक रजिस्टेंस का लेवल था, ठीक है।
इसके आगे भी देखोगे तो ये आपका क्या था, एक रेजिस्टेंस का लेवल था, ठीक है। यहाँ पे कहीं ना कहीं लोग सोच रहे थे कि इस जगह ब्रेकआउट मिलेगा तो मैं इस जगह सीई बाइंग करूँगा, ठीक है। कहीं ना कहीं देखिए लोगों ने सोचा होगा कि इस जगह ब्रेकआउट मिलेगा तो मैं सीई बाइंग करूँगा, लेकिन फिर क्या हुआ, मार्केट गैप के साथ ओपन हो गया। तो जितने भी जो लोग थे ये कहीं ना कहीं उदास हो गए, ठीक है, इनको मौका नहीं मिला। अगर ये फिर से इस इस लेवल पे आ जाता है, जो कि मैं इस जगह लिखना चाहूँगा छत्तीस हज़ार आठ सौ के लेवल पे आ जाता है, तो जिस सभी लोग जो इस जगह उदास हुए थे वो कहीं ना कहीं इस जगह इस लेवल पे देखिए फिर से एक्टिवेट हो जाएंगे। क्यों एक्टिवेट हो जाएंगे? क्योंकि मार्केट इनको इसी लेवल पे आके मिला है, इनका इस जगह रिस्क मैनेज है। तो अगर इस जगह आता है मार्केट, फिर आने के बाद एक कंसोलिडेट करता है, यानी टोटल आपका देखिए जो लेवल होना चाहिए, मैं बता देता हूँ कि मार्केट में देखिए इस जगह ओपनिंग आपका नीचे की साइड हो लेकिन क्लोजिंग ऊपर की साइड होना चाहिए, यानी अपने लो के नीचे नहीं जाना चाहिए मार्केट, ठीक है, इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। तो हम इसमें क्या बाइंग करके चल सकते हैं, हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। हमारा देखिए जो कैंडल होगा वो इस जगह देखिए क्या कैंडल होगा, इस जगह ग्रीन कैंडल होगा। क्या होगा? ग्रीन कैंडल होगा। और हम इसमें क्या बाइंग कर सकते हैं, सीई बाइंग करके चल सकते हैं। अगर मार्केट नीचे मिलता है तो छत्तीस हज़ार आठ सौ पे हम जे सीई बाइंग करेंगे। और फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो पहला टारगेट की हम बात कर लेते हैं। पहला टारगेट देखिए छत्तीस हज़ार नौ सौ का देखने को मिलेगा, दूसरा टारगेट सैंतीस हज़ार का होगा क्योंकि ये साइकोलॉजी टारगेट है, और सैंतीस हज़ार से सीधे हमारा सैंतीस हज़ार दो सौ होगा, ठीक है। देखिए हम इस जगह रिस्क को मैनेज कर रहे हैं और हम मैनेज कर रहे हैं कि हमको कहाँ पे बाइंग करना है। अगर हम मार्केट की बात करें, मार्केट कैसा ओपन हो सकता है, तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि मार्केट हल्का फुल्का देखिए गैप के साथ ओपन हो सकता है। फिर हमको उसमें वेट करना है कि अगर मार्केट ऊपर की साइड निकलता है तो हम उसको ऊपर की साइड ट्रेड लेना है, अगर मार्केट नीचे की साइड जाता है तो हम वो वाला ट्रेड मैं आपको Telegram चैनल पे दे दूंगा, ठीक है। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपके इंपॉर्टेंट जो सवाल है वो मुझे कमेंट कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।